Jai Hind दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आर्मी में निकली एक और भर्ती के बारे में। तो इस भर्ती से रिलेटेड हम आपके लिए ए टू जेड जानकारी देने वाले हैं, जैसे कि दोस्तों भर्ती कौन से एआरओ के अंडर निकली है, कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के कैंडिडेट्स हैं जो इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे, आपकी ऑनलाइन अप्लाई डेट कब से कब तक है और आपकी जो भर्ती की डेट है वो कब से कब तक है। लेकिन उससे पहले दोस्तों हम आपको बता दें कि यहाँ पे कौन कौन सी ट्रेड्स की भर्ती निकली है और कौन कौन सी ट्रेड्स में आपके लिए अप्लाई करने को क्या क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन और फिजिकल रिक्वायरमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं यहाँ पे soldier general duty, soldier general duty यानी कि जीडी। तो सोल्जर जीडी के लिए आपको अप्लाई करने के लिए साढ़े सत्रह से इक्कीस साल आपकी एज लिमिट होनी चाहिए। आपकी डेट ऑफ बर्थ एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में होनी चाहिए। आपकी हाइट जो है वो 169 सेंटीमीटर और आपका चेस्ट 77 सेंटीमीटर होना जरूरी है। सोल्जर जीडी की भर्ती देखने के लिए आपको क्लास टेंथ पास होना चाहिए और आपके लिए जो क्लास टेंथ में ओवरऑल परसेंटेज है वो 45% होनी चाहिए। उसके बाद में दोस्तों आपके क्लास टेंथ में किसी भी सब्जेक्ट में 33% मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद में आती है दोस्तों नेक्स्ट ट्रेड सोल्जर Technical. तो सोल्जर Technical में भर्ती देखने के लिए आपको जो आपकी एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह से तेईस साल, डेट ऑफ बर्थ आपकी एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में होना चाहिए। उसके बाद में आपकी हाइट 169 सेंटीमीटर और आपका चेस्ट 77 सेंटीमीटर होना अनिवार्य है। सोल्जर Technical में अप्लाई करने के लिए आपके लिए दोस्तों इंटरमीडिएट पास होना चाहिए और इंटर में आपके पास में दोस्तों फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और इंग्लिश ये चार सब्जेक्ट होना अनिवार्य है। उसके बाद में इंटरमीडिएट में आपके दोस्तों ओवरऑल जो परसेंटेज है वो 50% होना चाहिए और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में 40% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट की। तो सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट के लिए आपको दोस्तों अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए आपके लिए दोस्तों आपकी जो एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह से तेईस साल है। डेट ऑफ बर्थ आपकी एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003, हाइट आपकी 169 सेंटीमीटर और चेस्ट आप 77 सेंटीमीटर होना अनिवार्य है। उसके बाद में आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो क्लास ट्वेल्थ आपको पास होना चाहिए और क्लास ट्वेल्थ में आपके पास में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश ये चार सब्जेक्ट होना अनिवार्य है। ओवरऑल जो आपकी परसेंटेज होनी चाहिए वो 50% और आपकी जो किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में जो है वो 40% मार्क्स से मार्क्स कम नहीं होने चाहिए।
उसके बाद में आता है दोस्तों सोल्जर क्लर्क, स्टोर कीपर और सोल्जर क्लर्क, ठीक है। तो इसके लिए आपके लिए दोस्तों साढ़े सत्रह से तेईस साल तक आपकी एज लिमिट और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में होनी चाहिए। हाइट आपकी 162 सेंटीमीटर और चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर होना जरूरी है। इसमें दोस्तों क्लर्क के लिए आपको अप्लाई करने के लिए क्लास ट्वेल्थ पास होना चाहिए, ठीक है। चाहे आप आर्ट, कॉमर्स या साइंस किसी से हैं, लेकिन आपके दोस्तों आपके पास में ट्वेल्थ में मैथ और इंग्लिश होना अनिवार्य है, ठीक है। और ओवरऑल परसेंटेज आपकी सिक्सटी परसेंट और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में पचास परसेंट मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए। तो ये तो होगी दोस्तों कौन कौन सी ट्रेड्स में भर्ती है और उनके लिए आपको क्या क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन और आपकी जो हाइट, वेट और चेस्ट है उसकी ज़रूरत है। अभी आपको बता दें दोस्तों कि ये भर्ती जो है वो कटिहार एआरओ की तरफ से निकाली गई है और कटिहार एआरओ है बिहार में, ठीक है। इसके अंडर में दोस्तों आपके लिए अररिया, बंका, बेगूसराय, भागलपुर, कटिहार, खगड़िया, किशनगंज, उसके बाद में माधेपुर, मुंगेर, पुरैनिया, उसके बाद में सहरसा और सुपौल डिस्ट्रिक्ट्स की भर्ती होनी है। इन भर्ती के लिए दोस्तों जो आपके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशंस हैं वो 20 दिसंबर 2020 से यानी कि आज से 2 फरवरी 2021 तक लिए जाएंगे। मतलब 20 दिसंबर 2020 से 2 फरवरी 2021 तक आप इसको ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों जो है वो आपकी भर्ती की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, ठीक है। अभी दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पे फिजिकल रिक्वायरमेंट की। तो आप सभी को पता है कि इंडियन आर्मी में 1.6 किलोमीटर यानी कि 1600 मीटर की रनिंग होती है। उसके बाद में दोस्तों आपके बीम होते हैं 10 और 9 फीट डिच और आपके जिग जैग बैलेंस होना होता है, ठीक है। उसके बाद में आपको जो 1.6 किलोमीटर के लिए रनिंग को टाइम मिलता है वो 5 मिनट 30 सेकंड से लेके 5 मिनट 45 सेकंड तक मिलता है। लेकिन इसमें दो ग्रुप होते हैं। फर्स्ट ग्रुप होता है 5 मिनट 30 सेकंड तक, जिसके लिए आपको 60 मार्क्स, और 5 मिनट 31 सेकंड से 5 मिनट 45 सेकंड तक सेकंड ग्रुप ग्रुप होता है, जिसके लिए आपको 48 मार्क्स दिए जाते हैं। दोस्तों अगर आप 10 चिनअप्स लगाते हैं तो आपके लिए 40 मार्क्स, 9 चिनअप्स लगाएंगे तो आपके लिए 33 मार्क्स, 8 चिनअप्स लगाते हैं तो आपको 27 मार्क्स, और अगर आप 7 चिनअप्स लगाते हैं तो आपके लिए 21 मार्क्स, और 6 चिनअप्स लगाएंगे तो आपके लिए 16 मार्क्स दिए जाते हैं। कहने का मतलब दोस्तों ये होगा कि आप अगर 6 चिनअप भी लगा देते हैं तो आपके लिए पास कर दिया जाता है। जिगजैग बैलेंस और 9 फीट डिच के लिए आपको कोई भी मार्क्स नहीं दिया जाता है। इसके लिए आपको केवल नीड टू क्वालिफाई यानी कि आपको पास होना अनिवार्य होता है, ठीक है।
उसके बाद में दोस्तों इस भर्ती से रिलेटेड कोई भी जानकारी है नहीं जो कि आपके लिए मैंने बताई नहीं है। ए टू जेड जानकारी मैं आपको बता चुका हूँ। अगर दोस्तों ये आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें और अपने इस भाई के YouTube चैनल के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए इंडियन आर्मी, एसएससी जीडी और जो भी डिफेंस की जॉब्स की वैकेंसीज होती हैं उनकी आपके लिए भर्ती की जो है अपडेट लेकर आते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।